नमस्कार, कैपिटल टीवी के स्पेशल शो चुनावी चौसर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं दिव्या। लोकसभा चुनाव के छठे चरण का मतदान जो है वो संपन्न हो चुका है। बिहार की बात करें तो बिहार के आठ सीटों पर मतदान हुआ है। ये आठ सीट है वाल्मीकि नगर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, शिवहर, वैशाली, गोपालगंज, सिवान और महाराजगंज। आज हम बात करेंगे वाल्मीकि नगर और Betia की। तो इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर पत्रकार, senior journalist Saroj Singh. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
तो आपको बता दें कि वाल्मीकि नगर में जो है जेडीयू के सुनील कुमार और आरजेडी के दीपक यादव के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। तो सर, क्या लग रहा लग रहा है कि पलड़ा किस तरफ भारी है?
देखिए, जो चुनाव हुआ आज वाल्मीकि नगर में, पहले से ये कहा जा रहा था कि एक फैक्टर है जो सुनील जी को परेशान कर सकता है, वो फैक्टर था भीतरघात का। जो खड़े हुए हैं मिश्रा जी, उनको वोट कटने की आशंका थी कि वो जो अपर कास्ट वोटर है वो वोट काट सकते हैं। लेकिन आज जब वोटिंग शुरू हुई वहाँ पर, तो उस वोटिंग में ये साफ दिखा कि जो NDA का वोटर था वो पूरी तरह से NDA के साथ रहा, सुनील कुमार के साथ रहा, और उस वोटर ने ये दिखाया कि मोदी मैजिक होता क्या है, कि मोदी मैजिक ने सारे NDA के वोटर को एक साथ कर दिया। नीतीश कुमार का जो अपना वोट बैंक है वो तो है ही, और एक चीज़ जो गौर करने वाली बात थी वहाँ पर कि जो आदिवासी मतदाता था, आदिवासी के भी वहाँ प्रत्याशी थे वहाँ पर, लेकिन जो आदिवासी मतदाताओं ने नरेंद्र मोदी का चेहरा देखा और उन्होंने दिया NDA कैंडिडेट को, जेडीयू कैंडिडेट को वोट किया।
सर, वहां पर भीतरघात की भी बात सामने आ रही है, ये किस भीतरघात की बात हो रही है?
भीतरघात की बात हमने कहा ना कि बहुत सारे कैंडिडेट खड़े हो गए थे, अपर कास्ट से भी कैंडिडेट खड़े हो गए थे। इसके अलावा जो सुनील कुमार से बहुत लोग नाराज़ थे, उनको लग रहा था कि अच्छा काम इन्होंने नहीं किया, लोगों की मदद नहीं करते हैं, तो ये तमाम चीज़ें थी, आशंका थी कि भीतरघात हो सकता है। लेकिन जैसा हमने आप शुरू में ही कहा ना कि उस भीतरघात का जो प्रेशर था, जो तीव्रता थी, नरेंद्र मोदी के मैजिक के सामने वो दब गई। ऐसा लगा नहीं कि सुनील कुमार को ये सब चीज़ें नुकसान पहुंचा रही है। आज के दिन की हम बात कर रहे हैं। और सुनील कुमार के बारे में अब जो खबरें अभी तक आ गई है, शाम में के पाँच छः बज रहे हैं, अब ये कहा जा रहा है कि सुनील कुमार वाल्मीकि नगर में बहुत ही कंफर्टेबल स्थिति में है।
वही अगर tejashwiyadav ने जो यादव को मैदान में उतारकर जो एक तरीके से प्रयोग किया है, क्या ये उन पर भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है?
भारी पड़ गया ना, भारी पड़ गया दिव्या जी, बहुत भारी पड़ गया, भारी ही नहीं पड़ा, बहुत भारी पड़ गया इस सेंस में कि जो अगर किसी ब्राह्मण प्रत्याशी को अगर ये उतारे होते तो वहाँ का खेल ही आज दूसरा होता। आज चुनाव के दिन हम लोग अलग डिस्कशन कर रहे होते, लेकिन यादव प्रत्याशी को उतार के लग रहा है कि तेजस्वी यादव का दाव वहाँ उल्टा पड़ गया और जो अपर कास्ट वोटों में टूट फूट होनी थी वैसा कुछ नहीं हुआ। तीर छाप को फायदा हो गया, नुकसान आरजेडी को हो गया।
तो चलिए अब आपको लेकर चलते हैं Betia की तरफ। Betia से जो है बीजेपी के sanjay jaiswal और कांग्रेस के मदन मोहन तिवारी जो है मैदान में है। तो सर क्या लग रहा है, पलड़ा किस तरफ भारी है, कांग्रेस की तरफ या बीजेपी की तरफ?
देखिए, चंपारण की ही अगर आप बात कर लेते हैं, Betia पर भी हम बात कर लेंगे, लेकिन अगर पूरे चंपारण के परिदृश्य में आप देख रहे हैं, देख सही है, अभी तो हम लोगों ने मोतिहारी पर भी प्रोग्राम किया था, तो चंपारण में, पूरे चंपारण में ऐसा दिखा कि वहाँ पर हर एक शख्स जो है नरेंद्र मोदी का चेहरा देख रहा है, चाहे वो वाल्मीकि नगर हो, Betia हो जिसकी आपने चर्चा की, और मोतिहारी हो। वो फैक्टर हमको लगता है कि बिहार में सबसे ज़्यादा अगर मोदी मैजिक कहीं काम कर रहा था तो चंपारण के इलाके में। और आज मतदान वाले दिन भी ये बात साबित हुई कि sanjay jaiswal के खिलाफ जो एंटी इनकम्बेंसी थी, लोग उससे नाराज़ थे, कई तरह के दुष्प्रचार भी उनके खिलाफ हुए, केस मुकदमा भी हुआ, उन तमाम चीज़ों को खारिज करते हुए चंपारण की जनता ने कमल खिलाने का काम किया, तीर चलाने का काम किया और वहाँ पर NDA तीनों सीटों पर लगता है कि बहुत ही अच्छी स्थिति में है।
sanjay jaiswal जो है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार के कार्यों और हिंदुत्व के मुद्दे को लेकर जो है लोगों से वोट मांगते हुए नजर आए। क्या लगता है सर कि इसके सहारे वो जीत हासिल कर पाएंगे?
वही है, वही एक हथियार है जिससे जीत हासिल हो रही है sanjay jaiswal की। नहीं तो लोग इतने नाराज़ थे, उनके वोटर इतने नाराज़ थे कि कहने वाली बात नहीं थी, कोई नाम सुनने के लिए तैयार नहीं sanjay jaiswal का। लेकिन एक हमने कहा ना कि अगर कहीं सबसे ज़्यादा अगर मोदी मैजिक चला है तो वो चंपारण में चला है। और sanjay jaiswal, जैसे आप कह रहे हैं कि मोदी जी का नाम, नीतीश जी का काम और हिंदुत्व का तो जो सब है ही भाजपा का अपना, उन सब के कॉकटेल से जो है sanjay jaiswal वहाँ की लड़ाई में आगे दिख रहे हैं।
वहीं मदन मोहन तिवारी की बात करें तो mahagathbandhan के कोर वोटर के सहारे वो आगे चल रहे हैं, तो क्या लगता है कि इसके सहारे उनको जीत मिलेगी?
नहीं, देखिए, मदन मोहन तिवारी के साथ दो तीन बात हो गई। पहली बात तो ये हो गई कि इनका टिकट ही काफ़ी लेट से अनाउंस हुआ, उनको समय कम बचा लोगों से कनेक्ट होने में। दूसरा, जो जब भी वो अपने किसी भी पद पर रहे, उनका परफॉर्मेंस इस तरह का नहीं रहा कि जनता उनको याद करे कि भाई मिश्रा जी ने बहुत अच्छा काम किया था, ऐसा भी कुछ हुआ नहीं। इसके अलावा उनको एक उम्मीद थी कि ब्राह्मण वोटों में डिवीजन हो जाएगा, क्योंकि ब्राह्मण हम हैं तो ब्राह्मण का वोट हमको मिल जाएगा, ऐसा कुछ वहाँ पे हुआ नहीं। ब्राह्मणों ने, मतलब कहिए कि 80% ब्राह्मणों ने वोट किया।
NDA के कैंडिडेट को, जो मोदी मैजिक की हम बात कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ जो है नुकसान हुआ इनको, मिश्रा जी को, और sanjay jaiswal वहाँ पर काफ़ी आगे दिख रहे हैं।
तो चलिए आज के बस प्रोग्राम में इतना ही। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी बहुत धन्यवाद।
तो आपने सुना कि बाल्मीकि नगर और Betia में क्या कुछ राजनीतिक समीकरण जो है वो निकलकर सामने आ रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अन्य खबरों के लिए हमारे साथ ऐसे आगे बने रहे और देखते रहिए। तब तक के लिए Capital TV Bihar। धन्यवाद।